नमस्कार आदाब, मैं हूं प्रवीण और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। किसान मजदूर पदयात्रा, भगत सिंह के पुश्तैनी गांव और उत्तर प्रदेश के मथुरा से शुरू हुई यात्रा। योगी सरकार के चार साल पर एक नजर। होलिका दहन की रात अपने गन्ने की फसल क्यों जलाना चाहते हैं रीगा के किसान। कोरोना अपडेट, देश में पिछले 24 घंटों में उनतालीस हजार सात सौ छब्बीस नए मामले, महाराष्ट्र में टूटा रिकॉर्ड। कृषि कानूनों, लेबर एक्ट और मोदी सरकार की अन्य नीतियों के खिलाफ सीटू और किसान सभा के आह्वान पर गुरुवार को शहीद यादगार किसान मजदूर पदयात्रा हरियाणा के हांसी से शुरू हुई। शुक्रवार यानी आज इस पदयात्रा के दो और जत्थे पंजाब के खटकर कला, जो भगत सिंह का पुश्तैनी गांव है, और दूसरा उत्तर प्रदेश के मथुरा से चले हैं। मथुरा से चला जत्था 23 मार्च को हरियाणा के पलवल के प्रदर्शन स्थल पर पहुंचेगा। मथुरा की यह यात्रा ऑल इंडिया किसान सभा के जनरल सेक्रेटरी हनन मुल्ला के नेतृत्व में शुरू हुई। यह यात्रा 23 मार्च को उत्तर प्रदेश के चार जिलों से होती हुई पलवल पहुंचेगी। वहीं दूसरी तरफ किसान संगठनों के नेतृत्व में दूसरा शहीद यादगार किसान मजदूर जत्था पंजाब के खटकर कला से रवाना हुआ। खटकर कला मशहूर क्रांतिकारी भगत सिंह का पुश्तैनी गांव है। किसान मजदूर और खेत मजदूरों के जत्थे को सीआईटीयू के अध्यक्ष हेमलता ने झंडा दिखाकर रवाना किया। यह जत्था रोपड़ से शुरू होकर पानीपत, समालखा, गन्नौर, मुरथल और कमासपुर जैसे शहरों से पैदल यात्रा करता हुआ 23 मार्च को सिंघू बॉर्डर पर पहुंचेगा।
जो तीन काला कानून नरेंद्र मोदी हिंदुस्तान के किसान का एक नंबर का दुश्मन, एनडीए सरकार जो तीन काला कानून लाया है, जो तीन काला कानून किसान के लिए मौत का परवाना है, इसलिए इसके खिलाफ पूरा देश में किसान का आंदोलन चल रहा है। और पांच जो राष्ट्रीय राजमार्ग है, दिल्ली में हमको घुसने नहीं दिया, लाखों किसान पांच राज्यों में बैठे हैं।
कहाँ तक जाएगी पदयात्रा?
आज हमारा ये आज तय हुआ, हम ऑल इंडिया किसान सभा के ओर से हम तीन पदयात्रा निकाल रहा है। एक हरियाणा से निकाल के टिकरी आएंगे बॉर्डर में, एक पंजाब से निकाल के सिंघू बॉर्डर में आएंगे और एक मथुरा से निकाल के पलवल बॉर्डर में जाएंगे, जहां हमारा लोग बैठे हैं।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि कौशल और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक। अभी हम पंजाब में खटखट कला पे हैं। खटखट कला जो जो फ्रीडम फाइटर थे भगत सिंह उनका गांव है। यहाँ से आज किसान संगठनों, मजदूर संगठनों और खेत मजदूर के जो संगठन है उन्होंने अपनी पदयात्रा शुरू की है और वो इस पदयात्रा के तहत पंजाब और हरियाणा के कई गांवों में जाएंगे और वहां पे कृषि कानूनों के खिलाफ जो है अपना प्रचार को ले जाएंगे। और इस पद पदयात्रा को न्यूज़ क्लिक भी कवर कर रहा है और हम आपको इस पूरी पदयात्रा के दौरान ले जाएंगे और जानने और समझने की कोशिश करेंगे कि तीन महीने से ज़्यादा होने के बाद ये पूरा आंदोलन किस तरीके से अपने सवालों को देख रहा है, कैसे मजदूर, कैसे किसान एकजुट हो रहे हैं, लड़ रहे हैं। तो बने रहिए हमारे साथ।
ਮੈਂ ਬਲਵੀਰ ਸਿੰਘ ਜਾਡਲਾ, ਪੰਜਾਬ ਕਿਸਾਨ ਸਭਾ ਦਾ ਵਾਈਸ ਪ੍ਰਧਾਨ। ਅਸੀਂ ਇਹ ਪਦ ਯਾਤਰਾ ਸ਼ਹੀਦ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਨਗਰ ਤੋਂ ਖਟਕੜ ਕਲਾਂ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਸ਼ਹੀਦ ਦੇ ਵਾਰਸ ਹਾਂ। ਇਹ ਵਾਰਸਾਂ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਲੜਾਈ ਨਹੀਂ ਜਿੱਤੀ ਜਾਣੀ, ਮੋਦੀ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਹਰਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਜਿਹੜਾ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਸ਼ਹੀਦ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਰਾਜਗੁਰੂ ਸੁਖਦੇਵ ਜੀ ਨੇ ਬੀੜਾ ਚੱਕਿਆ ਸੀ, ਇੱਥੋਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਕੱਢ ਕੇ ਮਿਹਨਤਕਸ਼ ਲੋਕਾਂ ਦਾ, ਆਵਾਮ ਦਾ ਰਾਜਨੀਤੀ ਦੇ ਉੱਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਿਠਾਣਾ, ਕਬਜ਼ਾ ਕਰਨਾ, ਉਹ ਅਧੂਰੇ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਲਾਗੂ ਹੋ ਰਹੇ ਹੈ। ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿਚਾਰਧਾਰਾ ਦੀ ਸੈਂਟਰ ਸਰਕਾਰ ਹੁੰਦੀ ਤਾਂ ਇਹ ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਨਹੀਂ ਲਾਗੂ ਹੋਣੇ ਸੀ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ 23 ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਮੱਥਾ ਟੇਕ ਕੇ, ਫੁੱਲ ਚੜਾ ਕੇ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸ਼ਕਤੀਸ਼ਾਲੀ ਬਣਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਆ ਕੇ ਸ਼ੰਭੂ ਬਾਰਡਰ ਤੇ ਰੈਲੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਕੁਰੂਕਸ਼ੇਤਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਗਾਹਾਂ ਕਰਨਾਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਪੈਦਲ ਯਾਤਰਾ ਅਸੀਂ ਕੱਲ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂਗੇ। 22 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਿੰਘੂ ਬਾਰਡਰ ਤੇ ਪੁੱਜਾਂਗੇ, ਸਿੰਘੂ ਬਾਰਡਰ।
उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री Yogi Adityanath के कार्यकाल को 4 साल पूरे हो चुके हैं। इन 4 सालों में राज्य की पहचान एक हिंदू मुख्यमंत्री के नेतृत्व वाले राज्य के रूप में हुई। इसके साथ ही राज्य में हिंसक वारदातें, जुर्म के मामले भी लगातार बढ़ते हैं। Yogi Adityanath के 4 साल पर नजर डाल रहे हैं हमारे वरिष्ठ पत्रकार Abhisar Sharma.
योगी सरकार के चार साल पूरे हुए हैं आज दोस्तों, और ये देखिए चैनल क्या चला रहा है। कामकाज की कसौटी पर कितनी खरी उतरी उत्तर प्रदेश की सरकार। और इसमें आप देखिए, योगी अखिलेश मायावती रोजगार देने में सबसे बेहतर सीएम कौन है? इसमें यूपी के योगी को, Yogi Adityanath को तिरपन फीसदी वोट्स मिले हैं, तिरपन फीसदी। आज मैं कुछ सवाल पूछना चाहता हूं। चार साल हो गए योगी राज को, हम्म?
अगर यह रामराज रहा है तो कुछ सवालों के जवाब दीजिए। सवाल नंबर एक, बीआरडी मेडिकल कॉलेज की वो तस्वीरें याद है आपको? एंसेफेलाइटिस से मासूमों की मौत बड़ी तादाद में। सीधे सवालों का जवाब देने के बजाय हमें यह बताया गया था कि अगस्त के महीनों में बच्चों की मौत होती है। डॉक्टर Kafeel Khan को बलि का बकरा बनाकर जेल में डाल दिया गया था और फिर वो दोषमुक्त होकर बाहर निकले। अरे उसके पीछे तो इस कदर पड़े थे ये लोग कि रासुका के अंतर्गत, नेशनल सिक्योरिटी एक्ट के अंतर्गत उसे फिर से बंद कर दिया था यूपी पुलिस ने। और यही नहीं, एंसेफेलाइटिस को लेकर बाद में इन्होंने यह दावा किया कि हमने कार्यक्रम शुरू किया है दस्तक जिसका नाम है, और दस्तक के जरिए एंसेफेलाइटिस का हमने निवारण ढूंढ लिया है। दोस्तों, मैंने वायर के लिए वायर के लिए मैंने एक रिपोर्ट की थी और मैं उत्तर प्रदेश, गोरखपुर, इन तमाम जगहों पर घूमा था और मैंने पता किया था कि जो दावे यूपी सरकार कर रही है वो सही है या गलत है। और मेरी रिपोर्ट में पाया गया कि दस्तक के अंतर्गत जितने भी दावे उस वक्त यानी कि 2018-19 में यूपी सरकार कर रही थी वो सब गलत थे। और इन्होंने बाकायदा न्यूज चैनल्स के पत्रकारों का इस्तेमाल किया यह बताने के लिए कि दस्तक पूरी तरह से सक्सेसफुल रहा है। अब भी ये दावा कर रहे हैं कि इन्होंने निवारण ढूंढ लिया है। मैं जमीन पर नहीं गया हूं, अब मुझे नहीं पता कि इसकी क्या हकीकत है, मगर मैं पूछना चाहता हूं कि क्या वाकई चार साल में रामराज आ गया? वो बच्चों की तस्वीरें भूल गए। दिक्कत की बात यह है कि देखिए, पहले की सरकारें अपराध होता था तो पीड़ितों पर इसका दोष नहीं मढ़ते थे। अब इस तस्वीर को देखिए, एक शव को रातों रात जला रहा है, ये वो हाथरस की गुड़िया है। रातों रात इन्होंने शव जला दिया, यह कहते हुए कि अगर हम रात में शव ना जलाते तो लॉ एंड ऑर्डर इश्यू हो सकता था। हाथरस की गुड़िया का दुष्कर्म हुआ उसके साथ, फिर उसका सामूहिक बलात्कार और फिर उसकी हत्या कर दी गई। और मां बाप की रजामंदी के बगैर रातों रात शव जला दिया गया। यह बात अलग है कि अगले दिन धारा 144 का उल्लंघन करके कई दबंग आए और खुलेआम आरोपियों के पक्ष में रैली कर रहे थे, सभाएं कर रहे थे। मैं समझना चाहता हूं यह रामराज्य का स्वरूप है। और जो पत्रकार उस वक्त उठा रहे थे आवाज, सिद्दीक कप्पन, इस शक्ल को देखिए, ये आदमी केरला से आता है, ये आज तक जेल में बंद है, आज तक ये जेल में बंद है। उस धारा के अंतर्गत unlawful activity prevention act UAPA, जो कि आतंकवादियों पर लगाई जाती है। आप इसे रामराज कहेंगे, चार साल में ये रामराज है।
आज़ादी से पहले बिहार में चीनी मिलों की संख्या 33 थी और राज्य के देश के कुल चीनी का 40 फीसदी उत्पादन करता था, मगर अब सिर्फ 10 चीनी मिल रह गए हैं। गन्ने की खेती करना किसानों के लिए लगातार घाटे का सौदा बनता जा रहा है। ईखोत्पादक संघ के अध्यक्ष नागेंद्र सिंह कहते हैं, खुद सरकार की इच्छा बिहार में चीनी मिलों को चलाने की नहीं है। रीगा चीनी मिल के पास किसानों का सवा सौ करोड़ रुपए का बकाया है, मगर गन्ना मंत्री प्रमोद कुमार ने बयान दिया है कि सरकार रीगा चीनी मिल की नीलामी की प्रक्रिया शुरू कर दिया है। इस प्रक्रिया में से किसानों की परेशानी और बढ़ेगी, क्योंकि इस काम में 10-20 साल का वक्त लग जाएगा। किसानों का बकाया तो मिलेगा नहीं। किसान कहते हैं, मिल वालों ने ट्रांसपोर्टरों को उनके इलाके में भेज दिया और वे 100 से 125 रुपये प्रति क्विंटल की दर से किसानों का गन्ना खरीदते रहे। किसान भी मजबूर थे, गन्ना कहीं और बिकने की गुंजाइश नहीं थी। ट्रांसपोर्टर नगद पैसे दे रहा था। मजबूरन किसानों ने एक तिहाई कीमत पर अपना गन्ना बेचना शुरू कर दिया, मगर इन ट्रांसपोर्टरों ने भी सभी किसानों का गन्ना नहीं खरीदा। तकरीबन 5 लाख क्विंटल गन्ना अभी भी खेतों में खड़ा है, जिसका कोई खरीदार नहीं है। कुछ किसान किराए की गाड़ी से अपना गन्ना मुजफ्फरपुर ले जा रहे हैं, क्योंकि वहां गुड़ बनाने वाली फैक्ट्रियों में उनका गन्ना खप जा रहा है। मगर न तो हर किसान यह कर सकता है, न ही वहां की गुड़ फैक्ट्रियां सभी किसानों का गन्ना खरीद सकती है। ऐसे में रीगा के किसानों के सामने होलिका दहन के तौर पर अपना गन्ना जलाने के सिवा कोई विकल्प नहीं है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज शुक्रवार यानी 19 मार्च को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में साढ़े तीन महीने बाद कोरोना के करीब चालीस हजार यानी उनतालीस हजार सात सौ छब्बीस नए मामले सामने आए हैं और एक सौ चौवन लोगों ने अपनी जान गंवाई है। महाराष्ट्र में कोरोना के नए मामलों में बहुत तेजी से बढ़ोतरी हो रही है। महाराष्ट्र में पिछले 24 घंटों में अब तक के रिकॉर्ड यानी 25,833 नए मामले दर्ज किए गए हैं। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित बीस हजार छह सौ चौवन मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में 18,918 मामलों की बढ़ोतरी हुई है। देश में कुल मामलों की संख्या बढ़कर एक करोड़ पंद्रह लाख चौदह हजार तीन सौ इकतीस हो गई है, जिनमें से संक्रमण के कारण अब तक एक लाख उनसठ हजार तीन सौ सत्तर मरीजों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित छियानवे दशमलव दो पाँच फीसदी यानी एक करोड़ दस लाख तिरासी हजार छह सौ उन्यासी मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर दो दशमलव तीन पाँच फीसदी यानी दो लाख इकहत्तर हजार दो सौ बयासी हो गई है। देश में अब तक कोरोना वैक्सीन की तीन करोड़ तिरानवे लाख उनतालीस हजार आठ सौ सत्रह डोज दी जा चुकी है, जिनमें से बाईस लाख दो हजार आठ सौ इकसठ वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। आईसीएमआर द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार कोरोना की पहचान के लिए अब तक तेईस करोड़ तेरह लाख सत्तर हजार पाँच सौ छियालीस सैंपलों की जांच की गई है, जिनमें से दस लाख संतावन हजार तीन सौ तिरासी सैंपलों की जांच पिछले 24 घंटों में हुई है।
आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया के अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।